गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स वेलकम बैक नाव टाइम फो चैप्टर थोर्टीन इस चैप्टर थोर्टीन दा ममा डख यह जो एक स्टोरी है यह डख की है पीटर वाज वॉकिंग इन दा मीडो नियर दा पॉंड पीटर वॉक कर रहा था पॉंड के किनारे पर यह सोवा ममा डख उसने एक ममा डख को देखा शी वाज सिटिंग ऑन हर एक्स वो उसके एक्स पर बैटी हुई थी पीटर आश्ट हर पीटर ने उसे पुचा वाज आरे शीटिंग एर तुम इहाँ पर क्यों बैटी हो आएम हैचिंग माई एक्स मैं अपने एक हैच कर रही हूँ सैट ममा डख की एकसाइट वोईस एक्साइट वोईस में बहुत खुशी से उसने ये कहा कि मैं अपने एक्स को हैच कर रही हूँ सून प्यूटिफुल टखलिंग विल कम आट फ्रॉम देम और बहुत जलते बहुत खुबसूरा टखलिंग खुबसूरा चे बच्चे इसमें से बाहर निकर के आएंगे एंड ममा डख ममा डख ने कहा कि तुम वेट करो और देखो अपने आप देखना जस्ट देन वन ओफ दो एक्स क्रेक्ट एंड बूटिफुल स्मॉल डखलिंग केम आट उफ इट कुछ देर के बाद एग क्रेक हुआ एंड वहां से एक उसमें से एग मैं से वहती खुबसूरत सा डखलिंग बाहर निकल के आया ममा डख पीट एट अवक्षिनेटली ममा डख ने बहुत ही अच्छे से बहुत ही प्यार से उसे अपनी चौन से सहलाया बाई एंड बाई four more little duckling come out of their shells चार और डखलिंग वहां यानि कि जो एक से चार और डखलिंग हैस करके अपने शेल से बाहर हैं कि five duckling अब यहां पर हो गए look a duckling can swim from the very first day of its birth said mama duck mama duck ने कहा कि देखो पहले दिन से ही ये swim करेंगे इनकी इने swim पहले दिन से ही आ जाती है इने सिखाने के जरूत नहीं होती है come on come on children let's go for a swim mama duck कहती है come on children आओ बच्छो हम swim करते हैं the mama duck called her little duckling and then entered into the pond mama duck उन बच्चों को ले करके बुला करके जैनकी जो duckling थे उनने को बुला करके पॉंड में एंटर कर गई the little duckling stood on their tiny legs and followed mama duck little जो duckling थे वो अपने लेक पर खरे हो गए and अपनी mama duck को follow करने लग गए they dived into the pond and begin to swim as if they had been trained for it वो उसमें pond में dive करने लगे जैनकी तेरने लग गए ऐसा लग रहा था जैसे कि वो पहले से ही उन्हें किसी ने training दी हुई है swim करने की जबके वो उनका first day था Peter waved them goodbye and went on his way Peter उन्हें goodbye बोला और वहां से चला गया now exercise Peter took the correct answers Peter was walking in the middle near the pond Peter कहाँ पर वोक कर रहा था pond के किनारे a duckling can swim from the first day of its birth यानकी पहले दिन से ही वो swim कर लेती है mama duck has her five duckling duckling कितने थे उसके five the little duckling followed mama duck little duckling किसे follow कर रहे थे mama duck को try t for true and f for false in the given circles mama duck was sitting on her axe mama duck को अपने axe पे बैठी हुई थी true mama duck was hatching her axe mama duck egg को hatch कर रहे थी yes five little duckling come out of the axe अंडो मैं से पांच duckling बाहर आए थे right mama duck taught the duckling how to swim mama duck ने क्या उने सिखाय था कि swim कैसे करते हैं नहीं वो starting से उने first day से ही swim करना आता है a duckling can swim from the very first day of its birth it's true वो पहले दिन से अपने बर्थ के पहले दिन से swim कर सकते हैं तो यह exercise आपको अपने नोट बूक में नोट करनी है and question answer आपको ऐसा PDF आ जाएंगे so your chapter is complete